हेलो फ्रेंड्स, आज हम Berger paint India limited के शेयर के बारे में डिस्कस करेंगे कि इसमें पिछले दो से तीन मंथ से गिरावट क्यों हो रही है और फिर हम शेयर को एनालाइज करेंगे कि हमें इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड, सबसे पहले बात करते हैं इसमें गिरावट की। तो फ्रेंड, मेरे को दो से तीन रीजन लगते हैं इसमें गिरावट के। एक तो है क्रूड प्राइस, क्रूड प्राइस, ठीक है फ्रेंड। सेकंड है high P ratio, high valuation P. Third है फ्रेंड इसके रिजल्ट्स और अपकमिंग रिजल्ट्स जो भी आने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, जो Berger Paints या किसी भी पेंट इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल रहता है वो रहता है क्रूड। और पिछले कुछ टाइम में फ्रेंड जब कोरोना था आया तो एकदम से क्रूड के प्राइस बहुत गिर गए, तो इनको रॉ मटेरियल सस्ता मिलने लगा, तो इनका ऑपरेटिंग मार्जिन काफ़ी बढ़ गया, ठीक है फ्रेंड। पेंट कंपनी का, सभी पेंट कंपनी का बढ़ा था, पर फ्रेंड अभी जैसे कोरोना जा रहा है तो क्रूड के प्राइस एकदम से फिर से बढ़ गए हैं, जितना नीचे आए थे उसके ऊपर चले गए हैं। देखिए आपने पेट्रोल डीजल के प्राइस देखे ही होंगे प्राइस फ्रेंड अभी कितने ज़्यादा राइस हो गए। क्यों हुए? क्योंकि क्रूड का प्राइस इंक्रीज हो गया। तो यदि क्रूड का प्राइस इंक्रीज हुआ है तो पेंट इंडस्ट्री को जो बेनिफिट हो रहा था क्रूड के प्राइस डाउन जाने से, वो भी ख़त्म के बराबर हो गया होगा फ्रेंड, क्योंकि ना के बराबर हो गया कि क्रूड का प्राइस पहले वाले प्राइस पे आ गया है, ठीक है friend. One of the reason तो ये रहा कि क्रूड का प्राइस इंक्रीज हो गया है। सेकेंड रीजन है फ्रेंड इसका पी रेशो। फ्रेंड अभी शेयर का पी रेशो यदि हम बात करें तो वन टेन के अराउंड है। चलिए देख भी लेते हैं इसको। देखिए फ्रेंड, ये हम चार्ट पे आ गए हैं तो देखिए पी रेशो का चार्ट देख लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए अभी जो कंपनी के पी रेशो का चार्ट है वो एक सौ सात के अराउंड है, और यदि मैं मैक्सिमम पी रेशो का चार्ट देखूं तो इसका जो मैक्सिमम पी अभी मैक्सिमम पी के आसपास ही चल रहा है फ्रेंड। देखिए अभी इसने अभी अभी वन ट्वेंटी के आसपास पी गया, पहले कभी वन ट्वेंटी के आसपास, पहले एटी के अराउंड था मैक्सिमम पी, यदि मैं कोविड से पहले की बात करूं, ठीक है फ्रेंड। अभी वन ट्वेंटी तो काफ़ी हाई पी पे चल रहा है, तो एकदम जब रैली आ जाती है तो शेयर का प्राइस काफ़ी बढ़ जाता है। तो अभी जब रैली ख़त्म होगी तो वो उसको नॉर्मलाइज करने की कोशिश करता है, ठीक है फ्रेंड। सेकेंड रीजन हो गया हाई वैल्यूएशन पे है। और थर्ड जो रीजन लग रहा है फ्रेंड मेरे को, वो लग रहा है इसका आने वाले रिजल्ट। देखिए फ्रेंड पीछे क्या जाके ये दिवाली गई है, दिवाली में लोग अपने घरों को पेंट कराते हैं, तो ऐसा लग रहा था कि पिछले क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छे आने हैं, वो हमें एक्सपेक्टेशन थी तो आ भी गए। अभी लग रहा है कि नेक्स्ट क्वार्टर तो ऐसा नहीं है कि नॉर्मल रिजल्ट आएंगे जैसे इनके आते हैं। अभी यदि मैं पिछले क्वार्टर की बात करूँ जो इनके रिजल्ट थे, देखिए वो थे दो रुपये तिरासी पैसे अर्निंग पर शेयर था, पहले कभी नहीं आया होगा। देखिए फ्रेंड इस क्वार्टर में दो रुपये तिरासी पैसे अर्निंग पर शेयर आया। वो क्यों आया? क्योंकि इनका एक तो क्रूड के प्राइस कम हो गए। देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन ट्वेंटी परसेंट हो गया था। देखिए पहले कभी था ट्वेंटी परसेंट? नहीं, ट्वेंटी परसेंट ऑपरेटिंग मार्जिन हो गया इनका पिछले क्वार्टर में।
तो फ्रेंड इसकी वजह से इनके दो रुपये तिरासी पैसे और पिछले क्वार्टर में भी नाइनटीन परसेंट था पिछले से पिछले, तो ऑपरेटिंग मार्जिन का बढ़ गया था क्योंकि क्रूड के प्राइस काफ़ी कम हो गए थे। पर फ्रेंड अभी क्रूड के प्राइस नॉर्मलाइज हो रहे हैं तो इसकी वजह से शेयर के प्राइस में गिरावट आ रही है क्योंकि क्रूड के प्राइस पहले वाले पे आ गया, तो इनके रिजल्ट पहले वाले थोड़े से इंप्रूव होंगे पर इतने नहीं जितने अभी आ रहे हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये तीन रीजन मेरे को लग रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड अभी हम शेयर को एनालाइज करते हैं कि हमें इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड सबसे पहले कंपनी के बारे में देख लेते हैं, कंपनी क्या काम करती है। तो फ्रेंड नाम से ही क्लियर है, पेंट इंडस्ट्री है तो पेंट में काम करती है, जो मैन्युफैक्चर करती है पेंट को और सेल करती है। ठीक है फ्रेंड, अभी देखते हैं कंपनी का मार्केट कैप वगैरह। तो देखिए कंपनी का मार्केट कैप है सत्तर हज़ार आठ सौ इकसठ करोड़ रुपये, करंट प्राइस है सात सौ तीस रुपये, फिफ्टी टू वीक हाई है आठ सौ पच्चीस, फिफ्टी टू वीक लो है थ्री एटी नाइन, स्टॉक का पी है एक सौ पंद्रह। देखिए फ्रेंड कितना हाई पी पे है, तो ये अपने ऑल टाइम हाई पी के आसपास ही चल रहा है। फ्रेंड मैं पी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ, मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ, मेरे को share price मायने नहीं रखता। अभी एक सौ पंद्रह पी का क्या मतलब, आप एक साल में एक रुपया कमाने के लिए एक सौ पंद्रह रुपये देने के लिए तैयार हो। देखिए कितना हाई वैल्यूएशन पे है शेयर। ठीक है फ्रेंड, बुक वैल्यू उनतीस रुपये पचास पैसे। तो चलिए फ्रेंड इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देख लेते हैं, इसने कैसे रिटर्न्स दिए हैं। तो लॉन्ग टर्म का चार्ट देखने से ही पता लग जाता है कि कंपनी ने पिछली कैसी परफॉर्मेंस रही है। यदि वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा तो कंपनी का प्रॉफिट बढ़ ही रहा होगा। तो यदि फ्रेंड मैं देखिए प्राइस पे चलता हूँ, अभी लॉन्ग टर्म का चार्ट, तो देखिए एक अप्रैल 2005 को इसके शेयर का प्राइस है नौ रुपये चालीस पैसे और अभी है सात सौ उनतीस रुपये। तो फ्रेंड इसने अपने शेयर होल्डर का रुपया, यदि मैं बात करूँ अभी के प्राइस के अकॉर्डिंग, तो कितने टाइम्स कर दिया फ्रेंड, अराउंड सेवेंटी से ज़्यादा टाइम्स कर दिया है। सेवेंटी क्या, मेरे को लग रहा है ये फोर्टी टाइम्स हो गया होगा, सॉरी एटी टाइम्स हो गया होगा। तो एटी टाइम्स के अराउंड रुपया कर दिया। तो फ्रेंड काफ़ी अच्छे रिजल्ट है, seventy five to eighty times रुपया कर दिया। यदि आपने एक लाख रुपया लगाया होगा एक अप्रैल 2005 को इस कंपनी में, तो अभी उसकी वैल्यू है अस्सी लाख के अराउंड, पचहत्तर लाख के अराउंड। तो कितने अच्छे रिटर्न्स है फ्रेंड, पंद्रह सालों में बहुत अच्छे रिटर्न है। अभी मैं बात करूँ इसकी पी रेशो की, तो देखिए फ्रेंड अभी ऐसे मैं डिस्कस कर ही चुके हैं हम। तो पी रेशो देखिए कंपनी थोड़ा टाइम पहले लॉस में भी थी दो हज़ार सात तक, पर उसके बाद प्रॉफिट में ही रही है और उसका जो मैक्सिमम पी रहा है वो अभी ही है। ठीक है फ्रेंड, तो काफ़ी हाई वैल्यूएशन पे अभी शेयर। तो चलिए फ्रेंड अभी देखते हैं कंपनी की सेल। तो देखिए हमारे पास दो हज़ार नौ से डाटा अवेलेबल है।
सेल देखिए दो हज़ार नौ में थी एक हज़ार पाँच सौ इकहत्तर करोड़, दस में एक हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़, ग्यारह में दो हज़ार दो सौ तिरसठ करोड़, बारह में दो हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़, तेरह में तीन हज़ार दो सौ सताईस करोड़, चौदह में तीन हज़ार सात सौ बत्तीस करोड़, पंद्रह में चार हज़ार एक सौ सत्तर करोड़, सोलह में चार हज़ार दो सौ तेईस करोड़, सत्रह में चार हज़ार पाँच सौ बावन करोड़, अठारह में पाँच हज़ार एक सौ छियासठ करोड़, उन्नीस में छः हज़ार बासठ करोड़, बीस में छः हज़ार तीन सौ छियासठ करोड़ और पिछले बारह महीनों की छः हज़ार एक सौ छियालीस। फ्रेंड्स ये कम इसलिए हो गए क्योंकि इनके जो पहला फर्स्ट क्वार्टर था मार्च से जून तक, वहाँ पे लॉकडाउन था, इसकी वजह से वहाँ पे सेल काफ़ी कम हुई होगी, नहीं तो ठीक है फ्रेंड, वैसे चलिए दो हज़ार उन्नीस से तो ज़्यादा ही है। और यदि फ्रेंड मैं ओवरऑल ओवरऑल देखूँ सेल तो देखिए दो हज़ार नौ में पंद्रह सौ इकहत्तर थी और अभी है छः हज़ार एक सौ छियालीस, तो अराउंड फोर टाइम्स हो गए पिछले बारह सालों में आराम से। ठीक है फ्रेंड, अभी ऑपरेटिंग मार्जिन देख लेते हैं कंपनी का। दो हज़ार नौ में था आठ परसेंट, दस में ग्यारह परसेंट, ग्यारह में ग्यारह परसेंट, बारह में ग्यारह परसेंट, तेरह में बारह परसेंट, चौदह में बारह परसेंट, पंद्रह में बारह परसेंट, सोलह में पंद्रह परसेंट, सत्रह में सोलह परसेंट, अठारह में सोलह परसेंट, उन्नीस में पंद्रह परसेंट, बीस में सत्रह परसेंट, पिछले बारह महीनों का सत्रह परसेंट। तो फ्रेंड ऑपरेटिंग मार्जिन अच्छा खासा रहा है। अभी मैं पिछले तीन चार चार पाँच सालों की बात करूँ पंद्रह परसेंट से ज़्यादा का रहा है। इस बार सत्रह परसेंट फ्रेंड वैसे ज़्यादा होता, पर इनके क्वार्टर वन के रिजल्ट काफ़ी बेकार है क्योंकि पूरा लॉकडाउन था और उसके बाद क्रूड की प्राइस कम हो गई, इसलिए इनका ऑपरेटिंग मार्जिन स्टेबल हो गया सत्रह परसेंट पे। ठीक है फ्रेंड, तो अभी देखते हैं फ्रेंड अर्निंग पर शेयर। देखिए दो हज़ार नौ में था तिरानवे पैसे, दस में एक रुपये चौबीस पैसे, ग्यारह में एक रुपये पचपन पैसे, बारह में एक रुपये छियासी पैसे, तेरह में दो रुपये पच्चीस पैसे, चौदह में दो रुपये सत्तावन पैसे, पंद्रह में दो रुपये तिहत्तर पैसे, सोलह में तीन रुपये बयासी पैसे, सत्रह में चार रुपये अट्ठासी पैसे, अठारह में चार रुपये पचहत्तर पैसे, उन्नीस में पाँच रुपये नौ पैसे, बीस में छः रुपये सतहत्तर पैसे और पिछले बारह महीनों का छः रुपये तैंतीस पैसे। तो फ्रेंड्स यदि मैं अर्निंग पर शेयर की बात करूं तो थोड़ा थोड़ा करके बढ़ ही रहा है। यदि दो हज़ार नौ से कंपेयर करूं अराउंड सिक्स टाइम हो गया है। देखिए छः रुपये तैंतीस पैसे और तिरानवे पैसे, सेवन टाइम्स के अराउंड ही हो गया है। ठीक है फ्रेंड, तो रिजल्ट अच्छे लग रहे हैं फ्रेंड। जैसे ओवरऑल यदि हम देखें दो हज़ार नौ से, और फ्रेंड यदि डिविडेंड भी देखें तो कंपनी हर साल डिविडेंड भी दे रही है। एटी टाइम तो इसने अपने शेयर होल्डर का रुपया कर ही दिया था, पर डिविडेंड भी दे रही है साथ साथ में। देखिए अपने प्रॉफिट का ट्वेंटी नाइन परसेंट दे रही है, थर्टी वन परसेंट दे रही है, तो थर्टी परसेंट से ज़्यादा का डिविडेंड ही दे रही है, तो अच्छी बात है फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड अभी हम चलते हैं मनी कंट्रोल ऐप पर और वहाँ पे इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न और डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड हम मनी कंट्रोल ऐप पर आ गए हैं। तो देखिए प्रमोटर के पास है seventy four point nine nine percent, तो फ्रेंड मैक्सिमम सेवेंटी फाइव हो सकते हैं, तो देखिए काफ़ी उसके आसपास हैं, तो काफ़ी अच्छी बात है। एफ आई के पास है eleven point seven one percent, D I के पास है six point zero three percent और रिटेल ट्रेडर के पास है seven point two seven percent. तो शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी अच्छा है फ्रेंड, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देख लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड डेप्ट इक्विटी रेशियो 0.2 है और कांस्टेंट है पिछले साल के मुकाबले, तो ठीक ठाक है फ्रेंड, 0.5 से भी कम है, ठीक है फ्रेंड डेप्ट इक्विटी रेशियो। तो चलिए फ्रेंड अभी हमने जो जो पॉइंट डिस्कस किए हैं उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड पी रेशियो है 115 के अराउंड, लॉन्ग टर्म के चार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड, काफ़ी अच्छा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही रहा है, तो पाँच में से पाँच दे सकते हैं हम। प्लेज शेयर कोई भी नहीं है, पाँच में से पाँच, मेजोरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर ही है seventy four point nine nine percent, पाँच में से पाँच दे सकते हैं। अर्निंग पर शेयर पर ये अच्छा खासा बढ़ रहा है फ्रेंड, सिक्स टाइम हो गया है अराउंड, तो फोर दे सकते हैं, फोर पॉइंट फाइव दे सकते हैं आराम से। बिजनेस मॉडल अच्छा खासा, पेंट इंडस्ट्री उनका काफ़ी नाम भी है इनमें, इसमें तो पाँच में से पाँच दे सकते हैं। डेप्ट इक्विटी रेशियो फ्रेंड 0.2 है, 0.5 से भी कम है, तो ठीक ठाक है फ्रेंड, डेप्ट है पर पाँच में से चार दे सकते हैं। ऑपरेटिंग मार्जिन अच्छा खासा है फ्रेंड, पंद्रह से सत्रह परसेंट के बीच में रहा है, तो पाँच में से साढ़े चार दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मार्केट कैप सत्तर हज़ार प्लस करोड़ का लार्ज कैप कंपनी है friend. Sale growth four times हो गई है फ्रेंड पिछले बारह सालों में, तो पाँच में से चार दे सकते हैं। होल्ड सेल और बाय, तो फ्रेंड यदि आपके पास शेयर है तो आप आराम से होल्ड कर सकते हैं, शेयर में कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड। और थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है इस पर डेप्ट पर, डेप्ट भी इतना खासा नहीं है। और एक है फ्रेंड पी रेशो पर, फ्रेंड आपने तो लो वैल्यू पे ही खरीदा होगा ना, जल्दी जल्दी हाई वैल्यू पे भी खरीदा है तो लॉस में निकालने की बात नहीं फ्रेंड, आप आराम से होल्ड कर सकते हैं इसको, अपना प्राइस ये दोबारा गेन कर ही लेगा।
और फ्रेंड यदि आप फ्रेश बाय की करने की सोच रहे हैं तो फ्रेंड मैं सोच रहा हूँ कि अभी मत कीजिए, क्योंकि ये काफ़ी हाई वैल्यूएशन पे है। और फ्रेंड अभी क्रूड के प्राइस भी काफ़ी बढ़ गए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग फ्रेंड मे भी जैसे शेयर और डाउन आ सकता है, तो आप तब इसमें एंट्री ले सकते हैं फ्रेंड। जैसे इसकी मैक्सिमम पहले पी रही थी एटी के अराउंड, तो जब इसकी पी एटी हो जाए, चाहे तो वो प्राइस कम होके आ जाए, ये रिजल्ट अच्छे रहे तब हो जाए, तब आप इसमें एंट्री ले सकते हैं फ्रेंड। मेरे अकॉर्डिंग अभी नहीं लेनी चाहिए फ्रेंड, बाकी आप खुद डिसाइड कीजिएगा। वैसे मेरे को शेयर बहुत अच्छा लगा है, क्योंकि देखिए इसने जिसने एक लाख लगाया होगा 2006 में, अभी उसका प्राइस कितना होगा, पचहत्तर लाख, और प्लस डिविडेंड भी दिया होगा इन्होंने अच्छा खासा। जितना उसने एक लाख लगाया होगा उतना तो उसको डिविडेंड मिल गया होगा, बाकी का है रुपये, बाकी पचहत्तर लाख तो एक्स्ट्रा ही है। ठीक है फ्रेंड, तो काफ़ी अच्छे रिटर्न रहे हैं कंपनी के। तो फ्रेंड यदि आप इसमें निवेश करना चाहें तो मेरे अकॉर्डिंग तो थोड़ा सा वेट कर लेना चाहिए, जब इसका थोड़ा सा प्राइस कम आ जाए, या पी रेशो कम हो जाए, कैसे भी हो जाए, रिजल्ट अच्छे आके हो जाए या प्राइस कम होके आ जाए। ठीक है फ्रेंड, तो यदि आप निवेश करना चाहते हैं इसमें तो एक बार खुद भी रिसर्च कीजिएगा, एनालाइज कीजिएगा, फिर डिसीजन लीजिएगा निवेश करने का। Okay friend, thanks.